Hello friends, welcome to my YouTube channel GS classes में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम अपने इस वीडियो में GIC lecturer sociology practice set number 15 को सॉल्व करेंगे। ये practice set बिल्कुल ही सिलेबस के अकॉर्डिंग तैयार किया गया है। वीडियो को पूरा देखिएगा और हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और साथ ही साथ practice set को सॉल्व करने के बाद कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ये ज़रूर बताइएगा कि आज के practice set में आपके टोटल कितने क्वेश्चन सही हुए। तो चलिए सॉल्व करते हैं आज के हमारे practice set नंबर 15 के क्वेश्चन नंबर 1 को। आज हमारा क्वेश्चन नंबर 1 है, निम्नांकित में से किसने भारतीय जनजातियों के विकास के लिए भारत सरकार को राष्ट्रीय उद्यान का सुझाव दिया था? ऑप्शन नंबर ए है डॉक्टर मजूमदार ने, ऑप्शन नंबर बी है एन के बोस ने, ऑप्शन नंबर सी है घुरिये ने और लास्ट है option number D V Elwin ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि वैरियर एल्विन ने। वैरियर एल्विन ने भारतीय जनजातियों के विकास के लिए भारत सरकार को राष्ट्रीय उद्यान का सुझाव दिया, जिससे बैगा जनजाति एवं गोंड जनजाति के लोग शरण ले सकें। तो इस वजह से क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा सेकंड क्वेश्चन है, बंद अस्त्रीकरण का सबसे स्पष्ट उदाहरण किस समाज में देखने को मिलता है? ऑप्शन नंबर ए मुस्लिम समाज में, ऑप्शन नंबर बी हिंदू समाज में, ऑप्शन नंबर सी ईसाई समाज में और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी आदिवासी समाज में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि हिंदू समाज में। हिंदू समाज में प्रचलित जाति व्यवस्था बंद अस्त्रीकरण का सबसे स्पष्ट उदाहरण है। जाति एक ऐसा सामाजिक समूह है जिसकी सदस्यता जन्मजात होती है। प्रत्येक जात का एक नाम और एक व्यवसाय होता है। एक जात के लोगों का एक वंशानुगत पेशा होता है। इस प्रकार प्रत्येक जात की अपनी एक जीवन शैली होती है। ठीक है, तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा थर्ड क्वेश्चन है, निम्न में से कौन शक्ति का एक प्रमुख लक्षण है? ऑप्शन नंबर ए है यह संबंध मूलक होती है, ऑप्शन नंबर बी है यह स्थित परक होती है, ऑप्शन नंबर सी है यह क्षमता घोतक होती है और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी ए और बी दोनों। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि ए और बी दोनों। ठीक है, शक्ति के दो लक्षण होते हैं, पहला यह संबंध मूलक होती है तथा दूसरा यह स्थित परक होती है। शक्ति यद्यपि व्यक्ति के किसी अन्य को प्रभावित करने की क्षमता है, फिर भी यह सरल व्यक्तिगत लक्षण न होकर मूल रूप से संबंध मूलक है। शक्ति स्थित परत होती है, अर्थात कर्ता किसी विशेष स्थिति में ही प्रयुक्त कर सकता है। ठीक है, तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, आदिवासी बोलियों के लिए देवनागरी लिपि के उपयोग का परामर्श किसने दिया था? ऑप्शन नंबर ए महात्मा गांधी ने, ऑप्शन नंबर बी है जवाहरलाल नेहरू ने, ऑप्शन नंबर सी वैरियर एल्विन ने और लास्ट है option number D D N Majumdar ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि वैरियर एल्विन ने।
प्रथम पंचवर्षीय योजनाओं में जनजातियों के विकास के लिए बनाई गई परियोजनाओं के मूल्यांकन के लिए भारत सरकार द्वारा उन्नीस सौ उनसठ में मानव शास्त्री वैरियर एल्विन की अध्यक्षता में एक समिति बनाई गई। इस समिति ने अपनी रिपोर्ट जो है यह 1960 में कब बनाई गई थी? बनाई गई थी उन्नीस सौ उनसठ में। और रिपोर्ट कब सौंपी थी? तो यह रिपोर्ट सौंपी थी 1960 में केंद्र सरकार को जो है प्रस्तुत की थी। आर्थिक साधनों के साथ साथ जनजातियों के संस्कृतियों तथा मनोवैज्ञानिक सोच को बदलने भी, बदलना भी आवश्यक है, जिससे ये आधुनिक जीवन शैली को अपना सकें। वैरियर एल्विन ने आदिवासी बोलियों के लिए जो है देवनागरी लिपि के उपयोग का परामर्श दिया था। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, जाति प्रथा के संबंध में कौन सा कथन गलत है? तो इनमें से कौन सा गलत, कथन जो है गलत है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि भारतीय मुसलमानों में जातिगत भेदभाव नहीं है। ठीक है, भारत में रहने वाले मुस्लिम सम, समाज में भी जातीय विभेद पाए जाते हैं। ये विभेद हिंदुओं की तरह उच्च वर्ग, मध्य वर्ग व निम्न वर्ग में विभक्त हैं, जैसे कि शेख, खान, पठान, सैयद, मलिक एवं अंसारी आदि। ठीक है, तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि जाति प्रथा के संबंध में कौन सा कथन गलत है? तो ऑप्शन नंबर डी जो है हमारा गलत है, यानी कि भारतीय मुसलमानों में भी जातिगत भेदभाव जो है होते हैं। ठीक है, आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित दो सूचियों के विषयों का सही मिलान कीजिए तथा तदनुसार नीचे दिए गए कोड से अपने उत्तर का चुनाव कीजिए। तो यहाँ पे सूची नंबर वन दिया गया है और ये हमारा सूची नंबर दो है, हमें इनका आपस में मिलान करना है। तो आइए मिलान करते हैं। पहला दिया गया है अल्पसंख्यक। अल्पसंख्यक का संबंध किससे है? तो अल्पसंख्यक का संबंध है ईसाई से, यानी कि अल्पसंख्यक ईसाई हैं। दूसरा दिया गया है धोबी। धोबी का संबंध किससे है? धोबी जो है एक जाति है। ठीक है, धोबी एक जाति, यानी कि धोबी का संबंध जाति से है। तीसरा है मुसलमान। मुसलमान का संबंध किससे किससे है? तो मुसलमान का संबंध है इस्लाम से, यानी कि मुसलमान मुसलमान इस्लाम धर्म अपनाते हैं, यानी कि मुस्लिम मुसलमान का संबंध इस्लाम से है। और लास्ट है डी भूमि। भूमि का संबंध किससे है? भूमि का संबंध है कृषि से। किससे है? कृषि से है। ठीक है, तो इस वजह से क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वह होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि अल्पसंख्यक का संबंध है जाति से, सॉरी अल्पसंख्यक का संबंध है ईसाई से, धोबी का संबंध है जो है जाति से, मुसलमान का संबंध इस्लाम से है और भूमि का संबंध जो है यह कृषि से है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, प्रजाति यानी कि रेस है क्या है? ऑप्शन नंबर ए एक मानवशास्त्रीय शब्द है, ऑप्शन नंबर बी है एक समाजशास्त्रीय शब्द, ऑप्शन नंबर सी है जीव वैज्ञानिक एवं मानव शास्त्रीय और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी एक सामाजिक मनोवैज्ञानिक शब्द। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वह होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि जीव जीव वैज्ञानिक एवं मानव शास्त्रीय। प्रजाति प्राणशास्त्रीय आधार पर बना व्यक्तियों का ऐसा समूह है जिसमें कुछ सामान्य शारीरिक लक्षण तथा आनुवांशिक गुण होते हैं। स्पष्ट होता है कि प्रजाति एक जीव वैज्ञानिक एवं मानव शास्त्रीय शब्द है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, सामाजिक स्तरीकरण को इस तरह परिभाषित किया जा सकता है। ऑप्शन नंबर ए क्षमता, धन एवं विशेषाधिकारों के आधार पर वर्गों का स्थान निर्धारण करना। ऑप्शन नंबर बी है एक सामाजिक वर्ग का दूसरे वर्ग के द्वारा शोषण। ऑप्शन नंबर सी विभिन्न सामाजिक वर्गों के बीच अंतरक्रिया। और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी सामान्य गुणों, गुणों के आधार पर सदस्यों के वर्ग निर्धारण करना। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि क्षमता, धन एवं विशेषाधिकार के आधार पर वर्गों का स्थान निर्धारण करना। सामाजिक स्तरीकरण विशिष्ट प्रकार के सामाजिक विभेदीकरण की एक व्यवस्था है जिसमें सामाजिक पदों के ऊंच नीच पर आधारित श्रेणीबद्धता होती है। अर्थात किसी सामाजिक व्यवस्था में प्रतिष्ठा, प्रभाव, शक्ति, संपत्ति तथा सुविधाओं आदि की भिन्नता के आधार पर परिस्थितियों एवं भूमिकाओं की एक अपेक्षाकृत अस्थायी श्रेणीबद्धता को सामाजिक स्तरीकरण कहते हैं। क्षमता, धन एवं विशेषाधिकारों के आधार पर वर्ग का निर्धारण करना सामाजिक स्तरीकरण का एक रूप है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, जिस पद्धति के तहत जातिगत क्रम परंपरा में ऊपर उठने के लिए कोई जाति किसी उच्चतर जाति की आदतों, परंपराओं एवं अनुष्ठानों को अपनाती है उसे कहा जाता है, तो उसे क्या कहा जाता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि संस्कृतिकरण। एम एन श्रीनिवास के अनुसार संस्कृतिकरण वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा कोई निम्न हिंदू जात का कोई जनजाति अथवा अन्य समूह किसी उच्च और प्राय जात की दिशा में अपने रीति रिवाज, कर्मकांड, विचारधारा और जीवन प्रकृति को बदलता है, उसे संस्कृतिकरण कहते हैं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, आरोपित प्रतिष्ठा से तात्पर्य है समाज में वह स्थिति जिसके मूल में होता है। ऑप्शन नंबर ए ऊंची आमदनी, ऑप्शन नंबर बी है उच्च कोटि का ज्ञान, ऑप्शन नंबर सी वीरता मूलक कार्य और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी ऊंची जात में जन्म। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि ऊंची जात में जन्म। आरोपित प्रतिष्ठा से तात्पर्य उस परिस्थिति में है जो व्यक्ति को मात्र जन्म के आधार पर प्राप्त हो जाती है। आरोपित परिस्थिति को प्राप्त करने के लिए व्यक्ति को ना तो किसी योग्यता, निपुणता की आवश्यकता पड़ती है और ना ही मेहनत की। स्त्री, पुरुष, बालक, युवा, वृद्ध, ब्राह्मण, क्षत्रिय आदि आरोपित परिस्थिति के उदाहरण हैं। इन परिस्थितियों पर व्यक्ति का कोई जो अपना कोई जो है नियंत्रण नहीं होता। अर्जित एवं आरोपित परिस्थितियों की अवधारणा का सर्वप्रथम प्रयोग राल्फ लिंटन ने दोनों में अंतर प्रदर्शित करने के लिए जो है किया है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, टोडा की श्रेणी है। ऑप्शन नंबर ए अनौपचारिक समाज, ऑप्शन नंबर बी पारंपरिक समाज, ऑप्शन नंबर सी आदिम समाज और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी स्वच्छंद समाज। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा?
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि आदिम समाज। टोडा जनजाति आदिम समाज के अंतर्गत आती है। यह तमिलनाडु की नीलगिरि पर्वत पर निवास करते हैं। यह एक पशुपालक विशेषता भैंस जनजातियां हैं। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस तथ्य के असमान वितरण को सामाजिक स्तरीकरण कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए है शक्ति, ऑप्शन नंबर बी प्रतिष्ठा, ऑप्शन नंबर सी पुरस्कार और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि उपरोक्त सभी। सामाजिक स्तरीकरण द्वारा समाज विभिन्न उच्च एवं निम्न समूहों में विभाजित एवं व्यवस्थित होता है तथा ये समूह परस्पर एक दूसरे से जुड़े होते हैं और सामाजिक एकता को बनाए रखते हुए जो है समाज में स्थिरता कायम रखते हैं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, जब सामाजिक परिस्थिति का निर्धारण जन्म और आनुवांशिकता के आधार पर होता है तो इस क्रिया को इस प्रकार से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर ए वर्ग स्तरीकरण, ऑप्शन नंबर सी वर्ग स्तरीकरण, ऑप्शन नंबर सी खुला स्तरीकरण और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी बंद स्तरीकरण। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि बंद स्तरीकरण। बंद स्तरीकरण का सर्वोत्तम उदाहरण जाति व्यवस्था है जो जन्म एवं आनुवंशिकता पर आधारित होती है। जाति एक ऐसा सामाजिक समूह है जिसकी सदस्यता जन्मजात होती है। प्रत्येक जात का एक नाम और एक व्यवसाय होता है और एक जात के सदस्य अपनी ही जात में विवाह करते हैं। इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि बंद स्तरीकरण। आज हमारा अगला प्रश्न है, जाति का आधार क्या है? ऑप्शन नंबर ए है धर्म, ऑप्शन नंबर बी है जन्म, ऑप्शन नंबर सी है प्रतिष्ठा और लास्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी अनुष्ठान। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि जन्म। एक जाति समान पारस्परिक पेशे वाला एक ऐसा अंतर्विवाही समूह यानी कि सामाजिक समूह है जिसकी सदस्यता जन्म से निश्चित होती है तथा जिसके सदस्य सामाजिक व्यवहार, खान पान, सामाजिक आर्थिक संस्कार आदि के मामलों में कुछ निश्चित प्रतिबंधों का पालन करते हैं। ठीक है, तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, जब श्रेणी किंचित अत्यंत वंशानुगत होती है उसे कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए कुल, ऑप्शन नंबर बी जाति, ऑप्शन नंबर सी पुरोहित वर्ग और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी रिश्तेदारी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि जाति। ठीक है, जब श्रेणी किंचित अत्यंत वंशानुगत होती है तब उसे जो है जाति कहते हैं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, अभिजाति समूह होता है। ऑप्शन नंबर ए समान उम्र वालों का, ऑप्शन नंबर बी समान ऊंचाई वालों का, ऑप्शन नंबर सी समान वंश और रंग वालों का और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी समान संस्कृति वालों का। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि समान उम्र वालों का। अभिजात समान उम्र वालों या समान वर्ग वालों का होता है, जैसे जमींदार, नवाब, महाजन और रईस लोगों का समूह। ठीक है, तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए।
आज हमारा अगला प्रश्न है, जाति शब्द कौन सी भाषा से आया है? ऑप्शन नंबर ए है Greek, option number B Latin, option number C Spanish और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है, ऑप्शन नंबर डी है पुर्तगाली। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि पुर्तगाली। ठीक है, जाति शब्द अंग्रेजी भाषा के कास्ट शब्द का हिंदी रूपांतरित है, हिंदी जो है रूपांतरण है। अंग्रेजी शब्द कास्ट की उत्पत्ति पुर्तगाली भाषा के जो है कास्टा शब्द से जो है हुई है, जिसका अर्थ होता है मत यानी कि विभेद, तथा जाति जो है जात से लिया जाता है। बाद में फ्रांस के अब्बे डुबाय ने जो है इसका प्रयोग प्रजाति के संदर्भ में किया है। किसने किया है? अब्बे डुबाय ने, अब्बे अब्बे डुबाय ने, ठीक है, अब्बे डुबाय ने बाद में जो है इसका क्या किया है, इसका प्रयोग प्रजाति के संदर्भ में किया है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, और यदि आप इस वीडियो के PDF को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे आप लोगों के लिए प्रोवाइड किए गए अभी तक जितने भी practice set हैं उन सभी के PDF अवेलेबल हैं, जिसे आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, मैं आपको इन्फॉर्म कर दूं कि यदि आपको अभी तक यह नहीं पता है कि हमारे टेलीग्राम चैनल पर आप लोगों के लिए रेगुलर शाम को साढ़े आठ से साढ़े नौ बजे के बीच फुल लेंथ का एक मॉक टेस्ट कंडक्ट करवाया जाता है, तो आप लोग जान लीजिए कि हमारे टेलीग्राम चैनल पर आप लोगों के लिए GIC स्पेशल पर जो मॉक टेस्ट है वो कंडक्ट करवाया जा रहा है, जो कि बिल्कुल फ्री है। उसका आप लोगों से कोई भी कॉस्ट जो है चार्ज नहीं किया जा रहा है, यानी कि वो बिल्कुल अनपेडेड है। तो इस वजह से आप लोग जो है मॉक टेस्ट को जरूर दीजिए। आप इससे क्या होगा कि आपको एग्जाम में काफ़ी काफ़ी ज़्यादा जो है हेल्प देखने को मिलेगी। ठीक है, टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दिया गया है। और फ्रेंड्स, यह जो सोशियोलॉजी का पोर्शन है यह मैं खुद तो प्रोवाइड करा ही रहा हूँ, इसके साथ साथ हमारे चैनल पर आप लोगों के लिए GIC लेक्चरर्स के लिए जो जीएस का पोर्शन है वो ऑलरेडी कवर करवाया जा रहा है, जिसके ऑलरेडी दो practice set आप लोगों के लिए प्रोवाइड किए जा चुके हैं। practice set नंबर टू आज मॉर्निंग में ही अभी प्रोवाइड किया जा चुका है। यदि अभी तक आप लोगों ने सामान्य अध्ययन का practice set number two solve नहीं किया है तो आप लोग उसे भी चैनल पे जाके जो है सॉल्व कर लीजिए, जिससे आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलेगी। ठीक है, तो <clears throat> उम्मीद करता हूँ कि आप लोग जो है टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके मॉक टेस्ट जरूर देंगे। और आज शाम को कंडक्ट होने वाले जो मॉक टेस्ट होगा बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो आप लोग शाम को कंडक्ट होने वाले मॉक टेस्ट में जरूर पार्टिसिपेट करिए। तो चलिए बढ़ते हैं हम आज के अपने अगले प्रश्न की तरफ। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी जाति है? Option number A Vaishya, option number B Gond, option number C Yadav और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी बिल्ल। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि यादव। यादव भारत में पारंपरिक रूप से गैर कुलीन किसान चाय वाले समुदायों या जातियों का एक ऐसा समूह को संदर्भित संदर्भित करता है। यादव भारत एवं नेपाल में निवास करने वाली एक प्रमुख जाति है। धर्मशास्त्रों में वर्ण व्यवस्था समाज का चार वर्णों यानी कि ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र में विभाजित है। गोंड भारत का दूसरा सबसे बड़ा जनजातीय समूह है। ठीक है, गोंड जनजाति जो है यह भारत का सबसे बड़ा, ठीक है, दूसरा सबसे बड़ा जनजातीय समूह है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी।
आज हमारा अगला प्रश्न है, कई जात को पूर्वजन्मी कहा जाता है क्योंकि केवल उनको ही इस धर्म क्रिया अनुभव करने का अधिकार था। ऑप्शन नंबर ए संस्कार, ऑप्शन नंबर बी उपनयन, ऑप्शन नंबर सी अग्रहण, अग्रहणम और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी प्रथा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि उपनयन। उपनयन वर्ण व्यवस्था के अंतर्गत प्रथम तीन वर्ण ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, द्विज अर्थात दो बार जन्म लेने वाले कहलाते हैं। यह विश्वास किया जाता है कि इनका जन्म एक बार माता-पिता के शरीर संयोग के फलस्वरूप होता है और दूसरा जन्म गुरु, पिता और गायत्री मंत्र से तब होता है, तब से होता है। ठीक है, यह उपनयन संस्कार किया जाता है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, ऋग्वेद के किस भाग में केवल चार जातियों का, जिन्हें वर्ण कहते हैं, उल्लेख किया है? ऑप्शन नंबर ए है पुरुष सूक्त, ऑप्शन नंबर बी है श्रुति, ऑप्शन नंबर सी है वैशाख और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी मीमांस। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि पुरुष सूक्त। पुरुष सूक्त ऋग्वेद ऋग्वेद संहिता के दसवें मंडल का एक प्रमुख सूक्त मंत्र संग्रह है, जिसमें विराट पुरुषों की चर्चा तथा उनके अंगों का वर्णन है। इसे वैदिक ईश्वर का स्वरूप मानते हैं। इसमें चार वर्णों की बात कही गई है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, ऐसी जादुई क्रियाएं जिनका उद्देश्य किसी को हानि पहुंचाना होता है, उस जादू को का नाम क्या है? तो इस जादू का नाम क्या है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि काला जादू। ऐसी जादुई क्रियाएं जिनका उद्देश्य किसी को हानि पहुंचाना होता है उनको काला जादू के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, मैसूर की ओक्कालिंगा जाति का अध्ययन किसके लिए प्रसिद्ध है? तो यह किसके लिए प्रसिद्ध है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि प्रभुत्व जात के लिए। मैसूर की ओक्कालिंगा जात का अध्ययन प्रभुत्व जात के लिए प्रसिद्ध है। समाजशास्त्र में इस अवधारणा का प्रयोग एम एन श्रीनिवास ने किया है। प्रभुत्व जाति किसी क्षेत्र या गांव विशेष में आर्थिक राजनीतिक दृष्टि से महत्वपूर्ण प्रभाव डालती है। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन यह स्वीकार नहीं करता है कि सामाजिक स्तरीकरण एक प्रकार्यात्मक आवश्यकता है? ऑप्शन नंबर ए है के डेविस, ऑप्शन नंबर बी है M Twyman, option number C T Parsons और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी डब्ल्यू मोरे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि एम ट्यूमिन। ठीक है, एम ट्यूमिन के अनुसार सामाजिक स्तरीकरण एक प्रकार्यात्मक आवश्यकता नहीं है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नांकित में कौन सी वर्ग की विशेषता नहीं है? ऑप्शन नंबर ए वर्ग चेतना, ऑप्शन नंबर बी वर्गों का ध्रुवीकरण, ऑप्शन नंबर सी वर्ग विद्वेष और लास्ट, लास्ट है ऑप्शन नंबर डी प्रदत्त सदस्यता। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि प्रदत्त सदस्यता।
वर्ग व्यक्तियों का एक ऐसा समूह जिनकी किसी समाज में समान परिस्थिति यानी कि पद, स्तर और साझा जीवन शैली है। वर्ग चेतना, वर्गों का ध्रुवीकरण, वर्ग द्वेष वर्ग की विशेषताएं हैं। तो इनमें से जो है वर्ग की विशेषताएं कौन सी नहीं है? तो यह प्रदत्त जो सदस्यता है या वर्ग की विशेषताएं नहीं है, जबकि ये तीनों ही वर्ग की विशेषताएं हैं। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, वर्ग स्तरीकरण में कौन सा वर्ग सामान्यतः सुसंगठित नहीं है? ऑप्शन नंबर ए है अभिजन, ऑप्शन नंबर बी उच्च वर्ग, ऑप्शन नंबर सी मध्यम वर्ग और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी निम्न वर्ग। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि मध्यम वर्ग। मध्यम वर्ग में सामान्यतः ऊंच नीच का स्तरीकरण देखने को मिलता है, जिसमें इनमें संगठन असंभव है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, सर्वहा सर्वहाराकरण का अर्थ है, सर्वहाराकरण का अर्थ क्या है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि वेतन श्रमिकों की बढ़ती संख्या। सर्वहाराकरण का अर्थ है वेतन श्रमिकों की बढ़ती संख्या। मार्क्स के अनुसार सामाजिक वर्गों की रचना अर्थव्यवस्था के उत्पादन के संबंधों के आधार पर होती है। जिन व्यक्तियों की उत्पादन के साधनों पर स्वामित्व होता है और नियंत्रण होता है और जो उत्पादन को खरीदने और बेचने की हैसियत रखते हैं, वे एक वर्ग का निर्माण करते हैं। इसके विपरीत ऐसे व्यक्ति जो केवल जो है श्रम पर निर्भर करते हैं, वे दूसरे वर्ग का निर्माण करते हैं। इन्हीं दो वर्गों को उन्होंने क्रमशः बुर्जुआ और सर्वहारा वर्ग का नाम दिया हुआ है। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, किबुजिम है। ऑप्शन नंबर ए एक जनजाति नृत्य, ऑप्शन नंबर बी परिवार का समूह, ऑप्शन नंबर सी विश्व परिवार के लिए गारो शब्द और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी मैक्सिको का एक धार्मिक ग्रंथ पंथ। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि परिवारों का समूह। किबुजिम इजराइल में पाया जाने वाला एक जो है सामुदायिक परिवार है। कहाँ पाया जाने वाला? इजराइल में, ठीक है, इजराइल में पाया जाने वाला एक सामुदायिक परिवार है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, भारतीय जाति व्यवस्था का सबसे अनिवार्य लक्षण है, सबसे अनिवार्य लक्षण क्या है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि उसकी अंतर्विवाही प्रकृति, ठीक है, जाति व्यवस्था का सबसे अनिवार्य लक्षण उसकी अंतर्विवाही प्रकृति है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, प्रभुजात की अवधारणा दी है, तो प्रभुजात की अवधारणा किसने दी है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि एम एन श्रीनिवास ने। एम एन श्रीनिवास ने प्रभुजात की अवधारणा दी है, ठीक है। निम्न जातियां प्रभुजात को अपना जो है आदर्श मानकर उनके रीति रिवाज को जो है अपनाती हैं, तो इस वजह से क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, भील और मीणा जनजातियां मुख्यतः किस राज्य में रहती हैं? तो यह किस राज्य में रहती हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि राजस्थान में। यानी कि भील और मीणा जनजातियां मुख्यतः राजस्थान में रहती हैं। राजस्थान में पाई जाने वाली जनजातियां भील, मीणा, गारिसिया, डामोर एवं सहरिया हैं। गुजरात में पाई जाने वाली जनजातियां कौन कौन सी हैं? तो वह भील, बंजारा, कोली, पटेलिया, डाफर और टोलिया। महाराष्ट्र में पाई जाने वाली जनजातियां कौन कौन सी हैं? तो महाराष्ट्र में जो पाई जाने वाली जनजातियां वह हैं बारली, बंजारा, कोली, चित जो है चितपावन, गोंड और है एक ठो एक है अबुंका और माड़िया। ठीक है, झारखंड में पाई जाने वाली जनजातियां कौन कौन सी हैं? तो झारखंड में पाई जाने वाली जनजातियां हैं संथाल, मुंडा, हो, उरांव, बिरहोर, कोरबा, असुर, भुइया, गोंड, सौरिया और भूमिज। ठीक है, तो इस वजह से क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, सूची वन को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए। तो यहाँ पे सूची नंबर वन दिया गया है और ये हमारा सूची नंबर दो है। सूची नंबर वन में जनजाति दी गई है और सूची नंबर दो में उनका निवास स्थान यानी कि वह किस राज्य या क्षेत्र में निवास करते हैं, इन्हीं का हमें आपस में मिलान करना है। तो आइए मिलान करते हैं। पहली जनजाति हमारी खासी। खासी जनजाति कहाँ निवास करती है? तो खासी जनजाति जो है यह मेघालय में निवास करती है। कहाँ पे? यह मेघालय में निवास करती है। दूसरा है टोडा जनजाति। टोडा जनजाति कहाँ निवास करती है? तो टोडा जनजाति नीलगिरी पहाड़ी पे निवास करती है। चौथा तीसरा दिया गया है मुंडा जनजाति। मुंडा जनजाति यह छोटा नागपुर में निवास करती है। और चौथा दिया गया है खोंड जनजाति। खोंड जनजाति जो है यह उड़ीसा में निवास करती है। क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, भारतीय शादी विवाह में प्रदर्शनी उपभोग का आधिक्य है, यह किन दो बातों के संबंध में प्रयोग किया जा सकता है? पहला दिया गया किसी व्यक्ति की जात का प्रदर्शन, दूसरा दिया गया धन का प्रदर्शन, तीसरा दिया गया महंगे भोजन कराना और चौथा दिया गया है अपने सामाजिक स्थिति का प्रदर्शन करना। क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि सही विकल्प चुनिए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि धन का प्रदर्शन और अपने सामाजिक स्थिति का प्रदर्शन करना। भारतीय शादी विवाह में प्रदर्शनी उपभोग का आधिक्य है या धन का प्रदर्शन तथा सामाजिक स्थिति का प्रदर्शन के संदर्भ में प्रयोग किया जा सकता है। प्रदर्शनकारी उपभोग की अवधारणा वेबलेन ने प्रस्तुत की है। इस शब्द का प्रयोग उन्होंने विलासी वर्ग के लिए जो है किया है। ऐसे वर्ग की जीवन शैली तड़क भड़क तड़क भड़क जो है यानी कि फिजूल खर्ची, आलसीपन और ऐसे जो है निर्लज्ज उपभोग से भरी होती है जिसका ना तो खुद के लिए और ना ही दूसरों के लिए कोई उपयोगी महत्व होता है। ठीक है, तो इस वजह से क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सी एक जनजाति अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की है? Option number A Toda, option number B Jarawa, option number C Saora और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी भील। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि जारवा। अंडमान और निकोबार में पाई जाने वाली जनजातियां इस प्रकार हैं, जैसे कि सेंटिनलीज, ओंग, जारवा, ग्रेट अंडमानी और सोपमेन। ठीक है, अन्य जातियां उनमें जो है एक निवास स्थान इस प्रकार है, जैसे कि टोडा जनजाति पाई जाती है कहाँ पे? टोडा जनजाति जो है यह पाई जाती है तमिलनाडु में। सावरा जनजाति कहाँ पाई जाती है? यह उड़ीसा में पाई जाती है। भील जनजाति कहाँ पाई जाती है? भील जनजाति जो है यह गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान में पाई जाती है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने दो मॉडलों के रूप में समरसता और असमरसता शब्दों का प्रयोग किया जिसके माध्यम से भारत और पश्चिम में सामाजिक स्थिरीकरण की व्यवस्था की तुलना की जा सकती है? Option number A Louis Dumont, option number B A R Desai, option number C Makin Marriott और लास्ट है option number D Andre Beteille. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि आंद्रे बेतेई। आंद्रे बेतेई ने जो है आंद्रे बेतेई से संबंधित यह जो कथन दिया गया है, यह जो दो मॉडल का रूप जो दिया गया है यानी कि समरसता और जो है असमरसता शब्दों का प्रयोग किसने किया है, तो यह जो है आंद्रे बेतेई ने किया है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वह होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, हिंदू समाज के वैचारिक आधार के रूप में किसका अपवित्रता और पवित्रता का विचार जाति प्रथा में प्रतिबिंबित होता है? Option number A Max Weber, option number B Louis Dumont, option number C है सेलेस्टिन चार्ल्स ए बॉगले और लास्ट है option number D A M Hocart. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि लुई डोमो। लुई लुइस डोमो ने अपनी पुस्तक होमो हायरार्कियस में जाति के संसरण पर जो है चर्चा की है तथा उसमें जाति आधारित पवित्रता एवं अपवित्रता संबंधी विचार प्रतिपादित किया है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, समाज के उच्चता व निम्नता के क्रम के अस्थायी विभाजन को निम्नलिखित में से क्या कहेंगे? तो इनमें से क्या कहेंगे फ्रेंड्स? यह क्वेश्चन आप लोगों से जो है पिछले practice set में पूछा गया था, जिसका जो है मैक्सिमम लोगों ने जो है सही जवाब दिया था। ठीक है, तो इस आइए जानते हैं कि इस क्वेश्चन का जो सही जवाब दिया था वो कौन कौन से हैं। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब दिया था जो है पूनम देवी ने, मिस्टर वसीम, रानू रॉय, अनिल कुमार दुबे, विवेक तिवारी, संजय कुमार, विनोद शाह, पूनम भारती, महावीर प्रसाद, सोनी पाल, विजय प्रताप सिंह, पूनम सिंह, मनोज कुमार, मेनका सिंह, अनामिका गुप्ता, राम प्रकाश सिंह, निधि सिंह, मीनू वर्मा, राज बहादुर सिंह, रोली तिवारी, परमेंद्रा राय, शिवा गुप्ता, भारत सिंह राणा, रियाना बानो, विकास और जिज्ञासा शर्मा, श्रद्धा श्रीवास्तव, अनु पांडे, देवेंद्र कुमार, शौर्य शुक्ला, राजीव राठौर, राजपूत सैनी, सुनीता राठौर, अनीता तिवारी, मुनेश कुमार, महावीर प्रसाद, आकांक्षा श्रीवास्तव, रमेश यादव, सिंह चंदन, रानू रॉय, अंकित राय, स्नेहलता, नीतू तिवारी, प्रणीत प्रजापति, उर्मिला यादव, प्रदीप मौर्य, गौरव सिंह, अंजू वर्मा, कल्पना सिंह, पूनम शर्मा, विनोद शाह, राज वर्मा और हर्षवर्धन ने, यानी कि इन सभी ने इस क्वेश्चन का सही जवाब दिया था। तो आइए जानते हैं कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि जाति। एक सामाजिक व्यवस्था के रूप में जात का अर्थ अंतर संबंधित परिस्थितियों और भिन्नता विभिन्न जातियों के बीच अनेक प्रतिबंधों द्वारा निर्मित प्रतिमानित अंतःक्रिया से है। ये प्रतिबंध व्यवसाय, विवाह, सहभोज, पारस्परिक व्यवसाय व्यवहार से जो है संबंधित होते हैं। जात व्यवस्था की रचना एक पिरामिडीय रूप से यानी कि ऊपर से नीचे की ओर हुई है, जिसके सबसे नीचे का स्तर अंत्योजों या शूद्रों द्वारा और सबसे ऊपर का स्तर ब्राह्मणों द्वारा निर्मित है। इस संकीर्ण व्यवस्था में प्रायः सामाजिक गतिशीलता संभव नहीं है, अर्थात समाज के उच्चता व निम्नता क्रम के अस्थायी विभाजन को कहा जा सकता है। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा लास्ट प्रश्न है, सामाजिक स्तरीकरण व्यवस्था इसलिए बनी हुई है क्योंकि उच्चतम स्तर की सदस्यता चाहते हैं कि यह व्यवस्था ऑप्शन नंबर ए बदले यानी कि परिवर्तन करे, ऑप्शन नंबर बी अस्थिर रहे, ऑप्शन नंबर सी स्थिर रहे और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी प्रगति करे। फ्रेंड, जैसा कि आपको पता है कि हमारे practice set के लास्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए छोड़ दिए जाते हैं, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना होगा कि क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और यदि आपको वीडियो पसंद नहीं आया है तो आप वीडियो को डिसलाइक कर दीजिए और आपने वीडियो को डिसलाइक क्यों किया इसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं, जिससे क्या होगा कि हम आपके कमेंट को अपने नेक्स्ट वीडियो में जरूर कंसीडर करेंगे। तो चलिए मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।